तो आप अपनाना सिखाऊंगी मेक्सिकन चिकन ब्रेड रोल उससे पहले मारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें ज़्यादा शेयर करें मेक्सिकन चिकन ब्रेड रोल बनाने के लिए जो चीज़ चाहिए तो इसे किनारे काट लिए हैं काली मिर्च पाउडर लिए हैं सफेड मिर्च का पाउडर और गैनो लिए हमने वन टी स्पून चिकन को बॉयल के लिए 10 grind गाजर लिए इसको अलबाई में काट लिया है एक चोटे साइस की गाजर लिए थी एक द्रम्याने साइस की मिर्च लेंगे एकड़ इसको भी हमने इस तरह से लंबाई में काट लिया है तो यह सुरे सोस लेंगे 1 टेबल स्पून थाफ टी स्पून लेंगे लाल मिच नमक लेंगे हश्पीस आइका फुदीना लेंगे 1 टेबल स्पून चीज एड़ कर सकते हैं इसको मैं चोटे-चोटे श्ट अन्दे इसकोट रूत लेड़ टोडल ब्रैट क्या सब्यदे के लिए और ब्रैड लेंगे एड़कर आपमस खैके खैका फुल exhib कर देख शुद्द गाजर शम्रेट कर देंगे प्याज शामिल कर देंगे, खुटिलाल मिर्च डालेंगे, काली मिर्च, सफेद मिर्च और औरिगानो डाल देंगे, अब हम इसे 5-7 मिनिट तक पका लेंगे, अब इसमें नमक डालेंगे, स्वया सोस दालेंगे, और चिली सोस अड़ करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमें पुदीना शामिल कर देंगे, और जब यह ठंडा हो जाएगा, हम इसमें 1 तेबर स्पून मायनीज अड़ करेंगे, एक मैं अच्छे से मिक्स करेंगे, इसमें हो गया है, अब हम इसकरी फिलिंग करेंगे, छोटते चोटते पीसिस में तोड़ लिया है, अब हम इसमें शामिल कर देंगे, प्रविज प्रविज हम इसमें शामिल कर देंगे अब इसके रोल क्यार करेंगे एक बैट श्लाइज लेंगे इसका शरसे तियार किया हूँ मिक्सर डालेंगे बैटे को पॉंचा है अंडल का लेंगे साइडों पे इस तरह से इसे प्रेस करके बड़ कर देंगे अब हम इसे सारे त्यार कर लेंगे इसकी कोटिंग करेंगे अंडा लगाएंगे और ब्रेट क्रम्स लगाएंगे अब हम इसे प्लेट में सर्फ करेंगे चिकन ब्रेड रॉल हमारे रेडी हो चुके हैं आप इसे घर में जुरूर ट्राय करें पूंसूं के मौसम में इस तरह की चीज़े बहुत अच्छी लगती हैं आप इसे बच्चों को लंच में भी बना के दे सकते हैं अगर आप आप आपको हमारी वीडियो अच्छी लगए तो चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें अपना ख्यार रखें दौा में याद रखें अलाह पीस